नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और ekunji चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं और हाइपरथायराइड को तेजी से ठीक करने के लिए एक बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्खा आपको बता रहा हूं। हाइपरथायराइड के लिए इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको चाहिए हरा धनिया, अदरक, हल्दी और नींबू। इसके लिए आप धनिया की पत्तियों को पानी के साथ पीस लीजिए। पीसने के बाद इसे छान लीजिए ताकि धनिया का रस निकल आए। आपको आधा कप यानी लगभग 50 मिलीलीटर धनिया का रस लेना है। अब इसमें आपको मिलाना है एक चम्मच अदरक का रस, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नींबू का रस। इस मिक्सचर को आपको रोजाना सुबह शाम पीना है। हाइपरथायराइड जिसमें कि ब्लड टेस्ट में टीएसएच बहुत कम आता है और थायराइड के हार्मोन्स टी थ्री और टी फोर बहुत ज़्यादा बढ़े हुए आते हैं और जिसके कारण हेयर लॉस होना, गर्मी बहुत लगना, वेट कम हो जाना, बीपी बढ़ जाना, हाथ कांपना, भूख ज़्यादा लगना, पसीना बहुत आना, कमजोरी आना, चक्कर आना, सांस फूलना, नींद ठीक से नहीं आना, फीमेल्स में पीरियड्स रेगुलर नहीं रहना जैसी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, उसके लिए ये घरेलू नुस्खा बेहद कारगर है। हाइपरथायराइड में थायराइड ग्लैंड ज़्यादा एक्टिव हो जाती है। ये नुस्खा थायराइड की एक्टिविटी को कम करके वापस नॉर्मल करने में बहुत बड़ी मदद करता है। आपको इस नुस्खे को एक महीने तक यूज करना चाहिए। एक महीने में यह नुस्खा थायराइड ग्लैंड के फंक्शन को काफी हद तक ठीक कर देता है। लगातार इसे यूज करते रहने से हाइपरथायराइड की प्रॉब्लम जल्दी ही ठीक हो जाती है। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।